तो लाश्ट वीडियो में हमने देखा था कि जो सिक्षा है पड़ाई है वो किस परकार से आदमी को मदद करती है यस किस तरीके से पढ़ने से हमें क्या पराप्त होती और किस तरीके की चीज़ों को हमें पढ़ना चाहिए तो अब हम पार्ट 2 में इसका यहां से स्टार्टिंग करेंगे जहां पर मैंने part 1 में छोड़ा था तो यह देखना है यह लाइं जो है आप यह यह जो आप संटेंस है यह एक लेटिन कोटेशन है लेटिन लेंगवेज का एक कोटेशन है जिसका की अर्थ होता है इस्टेडी पासेज ओन इंटू करेक्टर्स इन एंफ्लूएंस वे जो सिक्षा होती है वो व्यक्तियों में एक बहुत ही प्रभावकारी रूप से पास हैंने होती है एक दूसरे पर जाती है या गुजरती है सिक्षा जो होती है एक से दूसरे पर बहुत ही प्रभावकारी रूप से जाती है क्योंकि जो हम ग्यान प्राप्त करते हैं वो किसी भी व्यक्ति को हम ग्यान दे भी सकते हैं और वो जो ग्यान होता वो बहुत ही प्रभावकारी पूर्ण रूप से दिया जा सकता है किसी को भ नहीं यहां पर कोई भी इस्टॉंड ने होता है आउट डेटेड यह अप्रचलित और इंपेडिमेंट ने होता है बाधा या हिंड्रेंस इंद विट ने बुद्धी तो जो बुद्धी होती है उसमें कोई भी चीज अप्रचलित या बाधा पूर्ण नहीं होती है बट मैं भी रौत आउट बाई फिट इस्टॉडिज अगर कोई चीज अगर हमें देखकर देती है या परिसानी करती है तो हम उस चीज को बाहर निकाल सकते हैं बाई फिट इस्टॉडिज नहीं एक उचित अध्यन करके या उस चीज को हम अच्छी तरीके से समझ सकते हैं लाइक ठीक उसी प्रकार से जस्पकार की जो बीमारिया होती है जो शरीर में उनको हम ठीक कर सकते हैं मैभ एप्रोप्रियेट एक्सरसाइज उचित एक्सरसाइज ज inquiry क इस्चित कसरतों के दोरा या उच्चित माध्धिमों के द्वारा हम उसे ठीक कर सकते हैं जैसे कि किन किन एक्सरसाइस से कौन कौन सी बीमारियों में आराम मिलता है वो भी जो फ्रांसिस बेकन है वो हमें बता रहा है बोलिंग इस गुट फोर दे स्टॉर्न एंड रिंस जो बोलिंग जो गेम होता है एक जिसमें बोल फेके जाते हैं बोल फेक कर जो सामने जो रखी रहती हैं चीजें उनको अपन गिराते हैं बोल के द्वारा फेक कर हाथ से तो यह जो बोलिंग प्रकार का जो खेल होता है इस गुड फोर दे स्टोन ये पथरी के लिए एंडरीन सेने किड्नी के लिए बहुती अच्छा होता है सूटिंग फोर दे लंग्स और जो सूटिंग का गेम है निसाने बाजी का वो हमारे फेफडे और ब्रेश टने च्छाती के लिए बहुती उचित एक्सरसाइज या कसरत होती है जेंटल वाकिंग फोर दे स्टोमच और जो आराम से हम टहलते हैं वो हमारे पेट से संबंदी जो रोग है उन चीजों को दूर करने में मदद करती है ये एक्सरसाइज राइडिंग फोर दा हैड और जो घुट सवारी है वो मस्तिस के संबंदी जो दिकते हैं उनको दूर करने का काम करती है और भी कई करस्टे हैं जो और भी बीमारियों में फायदा करती है तो उस व्यक्ति को mathematics गड़त विसाय का अध्यन करना चाहिए foreign demonstration if his wit be called away never so little he must begin again क्योंकि जब वो गड़त का अध्यन करेगा तो वो जो है अच्छा प्रदर्शन करेगा और उसे गड़त का अध्यन start कर देना चाहिए फिर से ताकि वो अच्छे प्रदर्शन को करे क्योंकि जो गड़त का अध्यन करता है वो बारिक से बारिक जो गलतियां है उनको पकट सकता है क्योंकि उस समय गड़त का अध्यन करते समय उसे बहुत ही ध्यान केंद्रित करने की आवसकता होती है और जिसकी वज़े से उसका जो दिमाग है वो कहीं और नहीं बटकता है यदि उसका जो दिमाग है यदि किसी विक्ती का जो दिमाग है अगर वो अंतर करने के योग नहीं है किसी में और फाइंड डिफरेंस या वही चीज जो कहीं गई है डिफरेंस करने में अगर योग नहीं है अंतर करने में योग नहीं है लेटे मिस्टी दा स्कूल्स में तो उसे स्कूल्स में का अध्यन करना चाहिए schoolmen मतलब यहां पर विदवानों के बारे में कहा गया है कि उसे विदवानों का अध्यन करना चाहिए इसके लिए for the arts 70 sectors क्योंकि वे लोग जो विदवान होते हैं वो बहुती 70 sectors होते हैं बाल की खाल निकालने वाले होते हैं जैने कि वो चीजों को पता लगाते हैं कि अगर यह चीज हो रही है तो किस वजह से हो रही है या किस कारण से हो रही है या ऐसा होता है तो क्यों होता है तो ऐसे लोगों का schoolsmen का उस विक्ति को अध्यन करना चाहिए जो अंतर करने में असफल होता है चीजों if we be not apt to beat our matter and to call up one thing to prove and illustrate another नदी कोई व्यक्ति एक ही चीज पर अडिक नहीं रहता है और दूसरे लोगों को समझने में असफल होता है या दूसरों लोगों को नहीं समझ पाता है तो लेट हम स्टेडी दे लायर्स कैसे तो उसे जो है वकीलों के जो केस होते हैं या वकील हैं उनका अध्यन करना चाहिए वकील के जो मामले होते हैं उनका अध्यन करना चाहिए So every defect of the mind may have a special received So इसलिए जो हर defect कमी जो होती है जो कमी होती है तो उनका जो एक कोई खास न खास ट्रीटमेंट लाज किया जा सकता है इस्टडी दे पढ़ाई के द्वारा तो यह था फ्रांसिस बेकन का ऐसे उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा कि एक आप्रांसमे कर सकता है